दरीवा में पहली बार टमाटर 200 रुपे के पार पहुच गया है मंडी में टमाटर 190 से 200 रुपे किलो तो वही कालोनियों में टमाटर का रेट 210 रुपे तक पहुच गया है देश बर में टमाटर के महगे होने की खबर सुर्खियों में थी लेकि द्रीवा में ऐसा पहली बार हुआ है कि लोगों को टमाटर दो सो रुपे किलो में खरीदना पड़ रहा है दुकानदारों गा कहना है कि लोगों ने तो टमाटर खरीदना ही बंद कर दिया है जो लोग खरीदते भी हैं वह एक पाउ से जादा नहीं खरीद रहे है ऐसे में यह कहा जा सकता है कि अब टमाटर रिवाबास्यों के थाली से दूर होता जा रहा है टमाटर के भाव नीचे आने के बजाए और चड़ रहे हैं पुदवार से लेकर सुक्रबार तक टमाटर 200 रुपे किलो के भाव से बिगा है दरसल इस दिनों एक भी गाड़ी टमाटर की मंडी में नहीं आ रही है इस वज़े से जो स्टॉक बचा है उसे उचे दामों में बेचा जा रहा है यही वज़े है कि किसी समय 10-15 किलो मिलने वादा टमाटर बीते एक माह से 100 रुपे से उपर ही चल रहा है सहर में टमाटर के रेट सुनकर ही लोग हैरान हो रहे हैं तरसल रिवा सही तासपास के जिले में टमाटर इंदिनों बैंगलूरू से आ रहा है वहां भी टमाटर महगा है दूरी वहने की वज़े से भाड़ा भी ज्यादा लगता है और लोकल में टमाटर का उत्पादन कम हो गया है यही वज़े हैं कि रिवा में टमाटर के दाम आसमान छोने लगे हैं तो थोड़ा और बेजना पड़ता है जो लोग लाते हैं उनको थोड़ा दस रुपए का सस्ता पड़ जाता है तो थोड़ा कम दो तक टमाटर उसके अंदर खराब बिनकल जाता है और किलो में किलो मों हो गया होने देवाल लेते कर दो लेते हैं और आप तो चालीश में पाओ अगर बेच थे हैं तो अकले पड़ता है और फाइसे दूसपण पड़ते हैं तो पचास रुपए पैगर किलों में लिया तो स्टय में कम घंकिता है लेकिन फिर गलें दकिन थना एतो आसमें हो लाग'd सीमित ज्यादा रेट नहीं है अधरक का भाव महागा है और टमाटर का और बरसाद में 30 रुपए किलो तो नार्मल कोई भी महागी सर्जी नहीं मानी जाती है तो महागी सर्जी 30-40 के अंदर ही है अधरक इस समें हम लोग 200 रुपए किलो लाते हैं और 60 रुपए पावेते हैं झाल जार्मल करें नहीं जार्मल का पिर पावेते हैं नहीं किलो रहीं है जासारद किलो लावेते हैं गया जार्मल कोई।